माहिष्मती साम्राज्य पर बाहरी दुश्मनों से ज़्यादा अंदरूनी दुश्मनों ने हमले किए हैं और शासन किया है। लेकिन अब कई सालों बाद Bahubali के वंशज महेंद्र Bahubali माहिष्मती की राजगद्दी पर विराजमान है और Bahubali वंशज का अंदरूनी दुश्मन बिज्जल देवा आज भी जीवित है और माहिष्मती साम्राज्य में ही रह रहा है। बिज्जल देवा अब अकेला एक अपाहिज बुजुर्ग है जिससे अब किसी को भी कोई खतरा नहीं है। राजमाता देवसेना के कहने पर महेंद्र Bahubali ने बिज्जल देवा को माहिष्मती में ही रहने की अनुमति तो दे दी है, लेकिन बिज्जल देवा को राजघराने के किसी भी मामले में बोलने या दखल देने का अधिकार नहीं है। बिज्जल देवा राजमहल और माहिष्मती साम्राज्य के मोह को छोड़कर तीर्थ यात्रा पर जाना चाहता है, इसलिए राजमाता देवसेना एक रथ और सारथी के साथ बिज्जल देवा को यात्रा पर भेजने की अनुमति दे देती है। लेकिन फिर जब तीन वर्ष बाद भी बिज्जल देवा तीर्थ यात्रा से वापस माहिष्मती नहीं आता और ना ही कोई सूचना बिज्जल देवा के बारे में मिलती है, तो राजमाता देवसेना कटप्पा को कुछ सैनिकों के साथ बिज्जल देवा को ढूंढने भेज देती है। कटप्पा बिज्जल देवा को ढूंढते ढूंढते काबुल देश तक पहुंच जाता है, जहां कटप्पा को बिज्जल देवा तो नहीं मिलता, लेकिन जो सारथी रथ लेकर बिज्जल देवा के साथ गया था उसकी लाश कटप्पा को मिल जाती है। अब कटप्पा समझ जाता है कि बिज्जल देवा के साथ जरूर कुछ बुरा हुआ है। छानबीन करने पर कटप्पा को पता चलता है कि बिज्जल देवा को काबुल के सुल्तान जाहिर मोहम्मद ने कैद खाने में बंदी बनाकर रखा हुआ है। अब कटप्पा जो कुछ सैनिकों को साथ लेकर ही बिज्जल देवा को ढूंढने आया है को सुल्तान जाहिर मोहम्मद की सेना से जंग करने के लिए एक बड़ी सेना की जरूरत पड़ती है। तब वहां कटप्पा की मुलाकात अपने पुराने मित्र हथियारों के सौदागर शेख असलम खान से होती है। शेख असलम खान अपने ही देश के सुल्तान के खिलाफ कटप्पा की जंग में मदद करने को तैयार हो जाता है। अब युद्ध का दिन आ जाता है। एक तरफ काबुल का सुल्तान जाहिर मोहम्मद अपनी सेना लेकर आया होता है और दूसरी तरफ कटप्पा का साथ देने शेख असलम खान अपनी सेना लेकर आ जाता है। दोनों तरफ से घमासान युद्ध शुरू हो जाता है। अभी कटप्पा सुल्तान जाहिर मोहम्मद को जंग के मैदान में ही मारने ही वाला होता है, तभी पीछे से शेख असलम खान कटप्पा की पीठ पर वार करके उसको मार देता है। असल में ये सारा षड्यंत्र बिज्जल देवा का ही रचा हुआ होता है। बिज्जल देवा ने काबुल के सुल्तान जाहिर मोहम्मद और हथियारों के सौदागर शेख असलम खान को माहिष्मती साम्राज्य का लालच देकर महेंद्र Bahubali को मारने का षड्यंत्र रचा है, क्योंकि बिज्जल देवा जानता है कि महेंद्र Bahubali भले ही बिज्जल देवा से नफरत करता हो, लेकिन बिज्जल देवा को बचाने महेंद्र Bahubali दुश्मनों से मुकाबला करने काबुल जरूर आएगा। इसलिए पहले बिज्जल देवा ने तीर्थ यात्रा पर जाने का झूठा नाटक किया और फिर अपने ही सारथी को मारकर खुद जानबूझकर कैद खाने में कैद हो गया। इधर जब महेंद्र Bahubali को कटप्पा के मारे जाने की खबर मिलती है तो महेंद्र Bahubali काबुल के सुल्तान जाहिर मोहम्मद से प्रतिशोध लेने की आग में झुलसने लगता है। बिज्जल देवा के षड्यंत्र और शेख असलम खान के विश्वासघात से अनजान महेंद्र Bahubali काबुल पर हमला करने को तैयार हो जाता है, लेकिन देवसेना महेंद्र Bahubali को रोक देती है। देवसेना महेंद्र Bahubali से कहती है कि कटप्पा सिर्फ एक वीर सेनापति ही नहीं, एक ऐसा सेनापति था जो कभी किसी जंग में नहीं हारा था। कटप्पा का युद्ध में मारा जाना असंभव है। जरूर काबुल में कुछ ऐसा हो रहा है जिससे माहिष्मती साम्राज्य अनजान है। इसलिए राजमाता देवसेना महेंद्र Bahubali और अवंतिका को भेष बदलकर काबुल जाकर पहले सच्चाई का पता लगाने के आदेश दे देती है। फिर महेंद्र Bahubali और अवंतिका मुस्लिम व्यापारी बनकर काबुल चले जाते हैं। काबुल में छुपकर छानबीन करने से Bahubali को सारी सच्चाई का पता चल जाता है। अब महेंद्र Bahubali कटप्पा के कातिल शेख असलम खान, बिज्जल देवा और काबुल के सुल्तान जाहिर मोहम्मद को युद्ध में मारने के लिए तैयार हो जाता है और माहिष्मती की सेना को काबुल बुला लेता है। युद्ध शुरू हो जाता है। युद्ध में शेख असलम खान महेंद्र Bahubali के हाथों मारा जाता है और अवंतिका बिज्जल देवा को युद्ध में मार देती है। लेकिन जब महेंद्र Bahubali काबुल के सुल्तान जाहिर मोहम्मद को मारने ही वाला होता है, तभी वहां राजमाता देवसेना आ जाती है और वो Bahubali को रोक देती है। राजमाता देवसेना अपनी तलवार से सुल्तान जाहिर मोहम्मद के शरीर पर पहने कवच पर वार करके उसके कवच के टुकड़े कर देती है। देवसेना देखती है कि सुल्तान जाहिर मोहम्मद की बाजू पर Bahubali के वंशज का चिन्ह होता है। सुल्तान जाहिर मोहम्मद के शरीर पर वही निशान होता है जो हर एक Bahubali के वंशज के शरीर में मौजूद है। तो दोस्तों, क्या सुल्तान जाहिर मोहम्मद Bahubali के ही वंशज का दूसरा वारिस है? क्या सुल्तान जाहिर मोहम्मद का काबुल का सुल्तान होना उसकी असली पहचान नहीं है? इन सब सवालों का जवाब आपको हमारी अगली नई Bahubali 4 Fan Theory की वीडियो में मिलेगा। तो हमारी आज की इस Fan Theory की वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका थैंक्स।